नमस्ते दोस्तों, मैं doctor Prashant Panchlothia vet for your pets series में आज आपके पास बहुत ही महत्व की एक बात लेके आए हैं, TICK FEVER. ये TICK FEVER जो है वो शुरू शुरू में तो बहुत ही सिंपल सा रोग लगता है, लेकिन जब ये बढ़ जाता है, बहुत लंबा चल जाता है, तो ये बहुत ही परेशानी देता है। कभी-कभी TICK FEVER में मौत भी हो सकती है। TICK FEVER क्या होता है? शरीर पे पाई जाने वाली एक खास प्रकार की टिक्स होती हैं, जैसे लाइस, माइट्स, इसी तरह से टिक्स होती हैं जो कीड़े होते हैं जो शरीर पे मिलते हैं। ये कीड़े जब शरीर को का-, काटते हैं और खून चूसने की कोशिश करते हैं तो साथ में कुछ प्रकार के ऑर्गेनिजम्स को शरीर में दे देते हैं, जिससे TICK FEVER हो सकता है। एक खास बात यह है कि जो टिक्स काट रही हैं, अगर उनके अंदर इस तरह के रोग प्रति, रोग करने वाले अगर ऑर्गेनिजम्स नहीं हैं, तो हो सकता है कि बहुत सारी टिक्स होने के बावजूद TICK FEVER ना हो, और बहुत ही कम टिक्स के होने के बावजूद अगर उन टिक्स के अंदर रोग करने वाले दूसरे ऑर्गेनिजम्स हैं और वो शरीर के अंदर दे देते हैं, तो बहुत ही कम टिक्स होने के बावजूद भी आपको TICK FEVER आपके डॉग में देखने को मिल सकता है। अब टिक्स कितने प्रकार की हैं तो मैं जल्दी से नाम ही बोल दूँगा, उसके बारे में डिटेल नहीं करेंगे। American dog ticks, Rocky Mountain wood tick, brown dog tick, deer tick, blood lick tick. ये डियर टिक को ब्लड लिक टिक भी कहते हैं। अच्छा, अब खास करके एक क्वेस्टिंग करके चीज़ आती है, जैसे कि घास के ऊपर या किसी और चीज़ के ऊपर ये टिक्स अपने आप को छुपा के बैठी होती हैं और जब वहाँ से डॉग निकलता है तो उसके शरीर पे चढ़ जाती हैं। हम लोग सोचते हैं कि ये टिक्स वगैरह आई कहाँ से, तो कई बार नॉर्मली ही जैसे कि एक या दूसरे डॉग्स पे से आ जाती हैं, या जो डॉग कहीं पे गए हुए हैं और किसी चीज़ पे ये चिपक जाए, जैसे घास है या कोई बॉक्स वगैरह है, और उसके पास से जब हमारा डॉग निकलता है तो उसके ऊपर जल्दी से ये चढ़ जाते हैं। तो इस तरह से भी हो जाता है। हम लोग सोचते हैं कि ये आते कहाँ से हैं, तो इनको आने के लिए बहुत सारे स्थान होते हैं, लेकिन इनको इन बॉडी पे रहने नहीं देना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में मैं बाद में आपको बताऊंगा। तो इस तरह से जो आ जाती हैं इसको क्वेस्टिंग भी कहा जाता है। इसके अलावा जो रोग करने वाले ऑर्गेनिजम्स आ जाते हैं, तो कौन-कौन से रोग करते हैं, तो rickettsia, canine ehrlichiosis, canine babesiosis, canine anaplasmosis, Lyme disease, Rocky Mountain spotted fever, canine hepatozoonosis, Bartin bartonellosis. इतनी सारी प्रकार की डिजीज़ होती हैं और इसके अलावा भी कुछ डिजीज़ हो सकती हैं। अब इसके अंदर हमने देखा कि बबेशियोसिस, एनाप्लाज्मोसिस और रिकेट्शिया वगैरह जो हैं, तो ये सब अलग-अलग प्रकार से अलग-अलग सिम्टम्स देंगे। ज़रूरी नहीं है कि TICK FEVER में एक ही प्रकार के सिम्टम आपको मिले, अलग-अलग। अभी मैं सिम्टम्स के बारे में जब बताऊंगा तो आपको बताऊंगा कि इनमें से कुछ ही सिम्टम्स देखने को मिले या सब देखने को मिले या एक दो से ज़्यादा देखने को मिले। सबसे मुख्य बात जो इसमें हो जाती है वो होती है प्लेटलेट्स का कम होना, जिसको हम थ्रोम्बोसाइटोपिनिया कहते हैं। आरबीसीज भी कम हो जाते हैं, जिसके कारण एनीमिया देखने को मिलता है। अब चिन्ह के बारे में बात कर लेते हैं, कौन-कौन से चिन्ह देखने को मिलते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट होता है तेज़ बुखार। अब जब बुखार की बात आ गई तो मैं आपको बता दूं कि डॉग्स के अंदर ह्यूमन बींग्स, आदमियों से ज़्यादा टेम्परेचर रहता है सामान्य तौर पे, यानी तकरीबन 101 से लेके 102.5 तक, तो 101.5 से लेके 102.5 तक का टेम्परेचर रहता है। उससे भी ज़्यादा जब हो 103, 103.5, 104 डिग्री फ़ारेनहाइट, तो वो हाई टेम्परेचर में गिना जाएगा। कई बार 105, 106 तक भी मेरे पास आ चुके हैं, जिसको हमने ट्रीटमेंट से ठीक किया था। एक बात आपको थोड़ा सा उत्साह बढ़ाने के लिए कह दूं कि मेरे पास जितने भी TICK FEVER वाले केसेस आए थे, ज़्यादातर तकरीबन 90 से 95% तक ठीक हुए थे। देर लगी थी लेकिन ठीक ज़रूर हुए थे। कुछ एक में, एक या दो में मौत भी देखी है, जो कॉमन है, रोग बढ़ जाने पे उसका पक्का इलाज नहीं हो पाता। लेकिन शुरू-शुरू में अगर आप इस रोग को पहचान लें और डॉक्टर के पास जाएं, वेटरनरी डॉक्टर के पास जाएं, तो आपको इसमें से भी अच्छी तरह से रिज़ल्ट मिल सकता है, आपके डॉक्टर को भी इसमें से अच्छा रिज़ल्ट मिल सकता है। तो सबसे पहला तो है तेज़ बुखार। दूसरा है भूख का कम हो जाना, आँख लाल हो जाती है, भूख कम हो जाती है। तीसरा, आलस, सुस्त और निस्तेज हो जाता है। आपका डॉग एक ही तरफ बैठा रहेगा, ना खेलेगा ना घूमेगा। तो इसमें आपको तुरंत ही ये सोच लेना है, हो सकता है TICK FEVER हो, हो सकता है कोई और बीमारी हो जिसमें भी वो निस्तेज हो जाते हैं, जैसे डायबिटीज़ वगैरह में भी निस्तेज हो जाते हैं, जैसे थायराइड वगैरह में भी निस्तेज हो जाते हैं, जैसे कुछ और अगर इनको डिजीज़ है तो भी निस्तेज हो जाते हैं। लेकिन इस रोग में खास प्रकार से आपको दिखेगा कि आलस, सुस्ती और निस्तेज होना हो जाता है।
हेमोग्लोबिन घट जाता है, जो आरबीसीज हैं वो घट जाते हैं, हेमोग्लोबिन घट जाता है। तो तीन से चार दिनों तक तेज़ बुखार रहा, पाँच से नौ दिनों तक अगर बुखार कम भी हो गया तो वो कम किस लिए हो रहा है? हेमोग्लोबिन कम हो गया, आरबीसीज पे असर पड़ा है। इसके कारण आपको बुखार नहीं दिख रहा, तेज़ बुखार नहीं दिख रहा, लेकिन अंदर ही अंदर रोग पनप रहा है। तो इस तरह के अगर आपको सिम्टम्स मिले तो जब आप वेटरनरी डॉक्टर के पास जाएं तो आप ज़रूर बताएं कि मुझे इतने दिनों तक इसको बुखार दिखा, फिर इसको बुखार कम हो गया, शायद दवाई देने से कम हुआ, ऐसे ही कम हो गया, लेकिन पाँच से नौ दिनों तक ऐसा हो सकता है कि बुखार न लगे। लेकिन उसके और जो चिन्ह मैं बता रहा हूँ वो सब चिन्ह दिखने लगे तो आपको फिर भी वेटरनरी डॉक्टर के पास जाना ही चाहिए। मसूड़े वगैरह जो होते हैं वो सफ़ेद दिखने लगते हैं क्योंकि खून की कमी हो गई है। दूसरा ये हो जाता है कि खून निकलने लगता है, नाक में से खून का निकलना, जिसे हम एपिस्टेक्सिस कहते हैं, लेकिन एपिस्टेक्सिस इस रोग में खास दिखता है। दूसरा क्या हो जाता है कि अंदर ही अंदर खून निकलता है जो चमड़ी के नीचे आपको पैचेस के रूप में दिख सकता है। चमड़ी के नीचे है, आपको लाल पैचेस दिखेंगे या थोड़ा पुराना होने पे वो ब्लैक पैचेस दिखेंगे। तो ये ब्लैक या रेड पैचेस जो हैं, या कभी-कभी चमड़ी ऐसे छिलने भी लगती है, यानी जख्म लगने लगता है, तो उस किस्से में भी आपको ये तुरंत ही गेस कर लेना पड़ेगा कि शरीर में अंदर ब्लीडिंग हो रही है, जिसके कारण चमड़ी के नीचे सफ़ेद रंग, लाल रंग के आपको ब्लिस्टर्स दिखेंगे या पैचेस दिखेंगे। अलावा इसके जो पेशाब का रंग होता है वो भी चेंज हो जाता है कभी-कभी, उसमें भी अगर खून निकलता है तो थोड़ा सा लाल जैसा या ब्राउनिश जैसा दिखने लगता है। जो इसके स्टूल्स यानी मल जो पसार करता है वो ब्लैक हो जाते हैं, काले से हो जाते हैं। तो अगर काला मल है तो वो उसका कारण ये हो सकता है कि शरीर में अंदर ब्लीडिंग हो रही है, जो उसके पेट और गट्स में से होके जब मल निकलता है तो वो खून जो अंदर साथ में हो जाता है वो ब्लैक हो जाता है। तो ब्लैक फीसेस यानी काले रंग का मल दिखेगा। अलावा इसके कभी-कभी उल्टी होना, दस्त होना या कंपन होना, कांपने लगता है जानवर या अपना डॉग जो है वो कांपने लगता है। सबसे मुख्य चीज़ जो हो जाती है, अभी मेरे को फ़ोन पे एक बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, उन्होंने पूछा कि मेरे डॉग को लिमनेस हो गई है, पीछे के पाँव से चल नहीं पाता है, एक पाँव उठा के चल रहा है। तो ये जो सब होता है, पैरों में दर्द हो जाता है, जकड़न हो जाती है, ऐंठ जाते हैं, पाँव जो है वो ऐंठ जाते हैं। तो ये आपको तुरंत ही गैस करना है कि हो सकता है TICK FEVER का एक चिन्ह है और उसके लिए आपको तुरंत ही डॉक्टर साहब को दिखाना चाहिए। अलावा इसके जोड़ों में सूजन हो जाती है। जो मेरे पास फ़ोटो भेजा गया था उसमें जो जोड़ थे, पैरों के जोड़, उसके ऊपर जैसे बॉल बांध दिया हो, इतनी सूजन आ गई थी। तो इस तरह से जोड़ों की सूजन बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। इसके अलावा लिम्फ नोड्स वगैरह होते हैं, वो सूज जाते हैं। तो ये शायद आप न समझ पाएँ, ये डॉक्टर देख लेंगे। और कई बार लिम्फ नोड की सूजन होती भी है या कभी-कभी नहीं भी होती है। अलावा इसके बहुत ही कम केस में खांसी जैसी परिस्थिति हो जाती है या सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, क्योंकि खांसी के कारण जो पूरा बलगम वगैरह जम जाता है तो उसके कारण सांस लेने में दिक्कत हो जाती है। तो जो अपना पेट है वो बहुत ही व्याकुल सा होके यहाँ वहाँ जाके सांस लेने की कोशिश करेगा। अब जो चिन्ह हमने बताए हैं आपको, कभी-कभी इसमें से ज़्यादा चिन्ह देखने को मिल जाए, कभी इससे कम चिन्ह या एक या दो ही चिन्ह देखने को मिले, लेकिन आपको बहुत ही पैनी नज़र रख के अगर कोई चिन्ह मिलता है तो तुरंत ही उसके बारे में आप वेटरनरी डॉक्टर की सलाह लें। अच्छा, सिर्फ चिन्हों पर से, सिम्टम्स पर से कंप्लीट 100% डायग्नोसिस नहीं होता है, लेकिन अगर दो या तीन या चार चिन्ह मिले और ट्रीटमेंट शुरू कर दें तो ट्रीटमेंट का रिस्पॉन्स कैसा मिल रहा है उसके ऊपर से भी हम ये पक्का कर सकते हैं कि हाँ भाई, रोग तो यही है, और फिर उस रोग की आगे तीमारदारी चालू रखें। ये रोग कई बार दो हफ्तों में भी अच्छा हो सकता है, एक हफ्ते में भी अच्छा हो सकता है, लेकिन कई बार इसमें तीन, चार, पाँच या मेरे पास एक बार आठ हफ्तों तक ये रोग रहा था, लेकिन उसके बाद रिकवरी ज़रूर हुई थी। उसमें आपको धीरज रख के जिस तरह से डॉक्टर की सलाह है, वेटरनरी डॉक्टर की, उस तरह से आपको आगे चलते जाना है। हाँ, उसमें सिम्टम्स थोड़े से कम ज़रूर हुए थे, लेकिन 100% ज़ीरो नहीं हो गए थे, इसलिए हमने ट्रीटमेंट भी चालू रखी और उसके बाद रिज़ल्ट भी काफ़ी अच्छे आए। एनाप्लाज्मोसिस भी होता है, उसके अंदर बिल्कुल ही बैठ जाता है डॉग, बिल्कुल खड़ा नहीं हो पाता, उसमें से धीरे-धीरे रिकवरी आ जाती है कंप्लीट और घूमने फिरने लग जाता है। तो डायग्नोसिस के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? डायग्नोसिस के लिए खून की जांच करवानी पड़ती है। उसके अंदर अगर प्लेटलेट्स कम होने को मिले, आपको प्लेटलेट्स बहुत ही कम मिल गए तो थ्रोम्बोसाइटोपिनिया कहलाता है, प्लेटलेट का कम होना। इसके अलावा एनीमिया के भी आपको सिम्टम मिल जाएंगे कि आरबीसीज बहुत ही कम हो गए हैं। तो ये दो चिन्ह देख के डॉक्टर आपको एक एस्टिमेट दे देता है कि ये हो सकता है कि शायद TICK FEVER हो, क्योंकि ये भी कंफर्मेटरी टेस्ट नहीं है। कंफर्मेटरी टेस्ट के लिए पीसीआर भी करते हैं, जो बहुत ही महंगा टेस्ट भी है, और दूसरा कि हर जगह नहीं हो जाता, छोटे सेंटर्स में नहीं होता। हमारे गांधीनगर में पीसीआर करवाने के लिए पहले व्यवस्था नहीं थी, अब हम यहाँ से भेज सकते हैं पीसीआर करवाने के लिए, जो हमारे पास में बड़ा शहर है अहमदाबाद, वहाँ पे हम करवाते हैं। तो पीसीआर डिपेंड करने लायक टेस्ट ज़रूर है, लेकिन सब जगह न होने के कारण हमें सिर्फ सामान्य ब्लड टेस्ट से संतोष कर लेना पड़ता है। इसके अलावा स्लाइड टेस्ट किया जाता है। स्लाइड टेस्ट में कभी-कभी ऑर्गेनिजम्स मिलते हैं, कभी-कभी ऑर्गेनिजम्स नहीं मिलते, क्योंकि जिस भाग का हमने खून लिया ठीक उसी भाग में अगर न हुए ऑर्गेनिजम्स तो हर बार वो स्लाइड में दिखना ज़रूरी नहीं होता, लेकिन कई बार स्लाइड में हमें पता चल जाता है। खैर, ये तीन टेस्ट हैं जिससे कंफर्मेशन हो जाता है, लेकिन इन तीन टेस्टों के अलावा भी चिन्हों पर से अगर डॉक्टर को लगे तो आप उसकी ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। सामान्य तरह से मैं ट्रीटमेंट की डिटेल्स नहीं देता हूँ, लेकिन आज मैं ट्रीटमेंट की डिटेल इसलिए दूंगा कि ये रोग जो है वो अगर ठीक से ट्रीट नहीं किया गया तो मौत तक हो सकती है। इसलिए मैं आज अपना नियम तोड़ते हुए थोड़ी सी मेडिसिन्स के बारे में बात कर लूँगा। सबसे पहला एंटी प्रोटोजोअल मेडिसिन दिया जाता है, जिसमें मेट्रोनिडाजोल, इमिडोकार्ब वगैरह आ जाते हैं। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट लेकिन बहुत नाजुक दवाइयाँ हैं, डॉक्टर के अलावा आप न करें। इसमें डोज कैलकुलेशन वेट के हिसाब से बहुत ज़रूरी होता है। अलावा इसके टेट्रासाइक्लिन ग्रुप के दवाइयाँ काम आ जाती हैं, डॉक्सीसाइक्लिन काम आ जाती है। डॉक्सीसाइक्लिन में 10 एम जी प्रति किलोग्राम, यानी 10 किलो का अगर बच्चा है तो उसको 100 ग्राम की गोली, 100 एम जी की गोली काम आ जाएगी। मोनोसाइक्लिन, सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ये सब दवाइयाँ काम आ जाती हैं। आपको दवाई इसलिए नहीं बता रहा कि आप खुद ट्रीटमेंट शुरू कर दें, लेकिन ये विश्वास दिलाने के लिए कि कुछ ओरल दवाइयों से भी थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट शुरू हो सकता है। जहाँ तक वीकनेस का सवाल है, अगर ज़रूरत पड़ी तो इंट्रावीनस ड्रिप जो देते हैं वो काम आ सकता है। मैं ज़्यादातर ट्रीटमेंट इंट्रावीनस ड्रिप से किया करता था, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि होना ही चाहिए। अगर आपके वेटरनरी डॉक्टर कॉन्फिडेंस से कहें कि नहीं, इसमें हम सिर्फ दवाइयों से काम करेंगे, तो you can go ahead, आप आगे चल सकते हैं, आपके डॉक्टर की सलाह के हिसाब से आप काम कर सकते हैं। अलावा इसके जो बुखार है उसके लिए टाइलेनॉल, कार्पोफेन, मेलॉक्सिकैम इस तरह की दवाइयाँ काम आ सकती हैं। सीधे सीधे पैरासीटामोल आप शुरू मत कर दीजिएगा, लेकिन मैंने कई लोगों को कैलपॉल वगैरह लेके उसको देते हुए देखा है जिसमें रिज़ल्ट भी मिलते हैं। ज़रूरी नहीं है कि यही दवाई, आपके वेटरनरी डॉक्टर जो भी डिसाइड करेंगे सो आपके लिए ठीक रहेगा। अब ट्रीटमेंट में कई बार, जैसे मैंने पहले ही बताया, एक हफ्ते से लेके छः, सात या आठ हफ्तों तक भी ट्रीटमेंट हो सकती है। अलग-अलग स्टेज पे अलग-अलग आपको रिजल्ट मिल सकेंगे। ये तो हो गई रोग चिन्ह क्यों होता है। अब मुख्य बात पे आ जाते हैं, जो मेरा फेवरेट है, जिसके लिए ये पूरा का पूरा बनाया। वैसे तो ये बनाया कुछ लोगों की डिमांड थी कि सर अब TICK FEVER के बारे में बताइए, और TICK FEVER सामान्य तौर पे अप्रैल से लेके सितंबर तक ज़्यादा देखने को मिलता है, लेकिन वैसे तो बारहों महीने देखने को मिलता है, लेकिन इस सीज़न में थोड़ी सी जब गर्मी बढ़ती है, थोड़ी सी बारिश वगैरह हो जाती है, तो इस सीज़न में ज़्यादा देखने को मिल जाता है। इसलिए हम अप्रैल के एंड से लेके सितंबर तक इस रोग के बारे में ज़्यादा देखने को मिलता है। बहुत ही रिसेंटली हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं, छोटे मतलब उम्र में मेरे से काफ़ी छोटा है, लेकिन उसने मेरे को जब बताया कि उसके डॉग पे इतने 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 चिन्ह दिख रहे हैं, तो मुझे दुख हुआ, चिंता भी हुई, लेकिन उसको अभी मैं पूरा बता नहीं पाया, क्योंकि एक बार वो टिक्स को कंट्रोल कर ले, शरीर के ऊपर जो पराजीव है उन सबको कंट्रोल कर लें, उसके बाद अगर फिर भी सिम्टम्स दिखेंगे तो मैं उसको बताऊंगा कि अब ये, ये ट्रीटमेंट आपको आगे करनी है। आपको मैं अभी बता देता हूँ। सबसे पहली बात है कि आप अपने पेट को बहुत ही प्यार करें, उससे खेलें, उसके साथ रहें, उसका ग्रूमिंग करें, हर रोज़ ग्रूमिंग करें। अब आपको ये प्रश्न होगा कि खेलना, ग्रूमिंग करना, ऐसा क्यों कह रहे हैं डॉक्टर? इसलिए कि उसको खेलने से आप बार-बार उसको छुएंगे, उसके पास रहेंगे, उसको अपने पास ले आएंगे। तो अगर उसके ऊपर कीड़ा लग रहा है, टिक्स लग रहे हैं, फ्ली, लाइस, माइट्स सब दिख रहे हैं, तो आप तुरंत उसके बारे में कोई उपाय शुरू करेंगे। अगर हर रोज़ ग्रूमिंग कर रहे हैं तो आपको दिख जाएगा कि अब इसके ऊपर कीड़े लगने लगे, कहीं ना कहीं से ये ले आए, और फिर उसकी ट्रीटमेंट करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि एक बार अगर टिक्स वगैरह कहीं पे भी लग जाते हैं, खास करके कान के नीचे का भाग है, गले के नीचे के भाग हैं, बाह के भाग हैं, पैरों के पास जो अंदर के भाग हैं, वहाँ पे ये ज़्यादा लग जाते हैं। तो वो सब एरियाज़ को अच्छे से देखना चाहिए आपको। एक बार अगर इसने अंडा देना शुरू किया तो एक बार में ये हज़ारों, सैकड़ों या हज़ारों अंडे देते हैं, और फिर उसकी जो मल्टीप्लिकेशन, उसका जो ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल बनता है। मुश्किल अशक्य नहीं होता, आप कंट्रोल कर पाएंगे। अलावा इसके नीम ऑयल, एप्पल साइडर विनेगर, ये सब आप अगर यूज़ कर रहे हैं तो भी आप उसका कंट्रोल कर सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट तरीके से, ऑर्गेनिक तरीके से। ये उपाय मैंने इसलिए बताए क्योंकि हमारे बहुत सारे दोस्त हैं जो आसपास में 20, 30, 50, 100 जितने डॉग्स को अपनी पनाह में रखते हैं, उनको खाना पीना, रखना, सोना <laughs> सब अपने घर में ही करवाते हैं, बहुत या घर के आसपास भी घूमने वाले हैं, तो उन सब की इतनी ज़्यादा देखरेख रखते हैं। अब इतने सारे डॉग्स की देखरेख रखने में उसके लिए महंगे वाले शैम्पूज़ वगैरह यूज़ करना इजी नहीं है। इसलिए मैं हमेशा ऐसी बातें ज़रूर बताता हूँ जिससे आप कंट्रोल भी कर पाएँ, ऑर्गेनिक भी हो, जिससे उसको नुकसान न हो शरीर को, और साथ-साथ में महंगा भी ना पड़े। तो ये तो हो गए थोड़े से कम खर्च वाली चीज़ें, जैसे नीम ऑयल, एप्पल साइडर विनेगर या नीम का उबला पानी जिससे नहला सकते हैं। अलावा इसके एंटी टिक प्रोडक्ट्स बहुत सारी आती हैं। सबसे पहला है शैम्पूज़ और सोप जो टिक्स के लिए उपयोगी रहता है। इसमें मैं आपको नाम नहीं बताऊंगा, आपको ढूंढ लेना है। और क्योंकि किसी भी एक ही कंपनी के बारे में मेरे को बात नहीं करनी, इसलिए मैं नाम पर्टिकुलरली नहीं लूँगा। जहाँ ज़रूरी दिखेगा मैं कह दूंगा आपको। एंटी टिक कॉलर्स आते हैं, बहुत सारी कंपनियों के आते हैं, लेकिन एंटी टिक कॉलर की एक खासियत ये है कि पहले जितने हो सके आपके टिक्स, माइट्स वगैरह निकाल दें शरीर पे से, उसके बाद एंटी टिक कॉलर लगाएं।
अब ये आपको पर हंसी भी आएगी कि पहले निकाल दो उसके बाद एंटीटिक कॉलर लगाओ। वो इसलिए कि दूसरे नए न आए। जो एंटीटिक कॉलर होता है उसमें से एक एमिट्राज करके केमिकल निकलता है जिससे शरीर पूरा जो है उसके अंदर टिक्स वगैरह नहीं होते। अलावा इसके स्पॉट-ऑन्स आते हैं, यानी शरीर पर एक जगह, दो जगह या तीन जगह पे बालों को अलग करके, हो सके तो काट के वहाँ पे स्पॉट रख दिया जाता है और इस स्पॉट से जो आसपास का विस्तार है उसके अंदर जितने भी प्रकार के ऑर्गेनिज्म बाहर से आने वाले पराजीव हैं वो सब चले जाते हैं। बड़ा शरीर होता है तो दो जगह या उससे भी बड़ा लार्ज ब्रीड है तो तीन जगह पे आपको स्पॉट ऑन लगाना पड़ता है। कई तरह के स्पॉट ऑन मिल जाते हैं बाज़ार में, आपको इसके बारे में डायरेक्ट शॉप में से भी पता चल सकता है या आपके जो भी केयर करने वाले वेटरनरी डॉक्टर हैं वो भी बता सकते हैं। अलावा इसके स्प्रेज आ जाते हैं, तो वो स्प्रे आप यूज़ कर सकते हैं जिसके अंदर इस तरह का जहरीला पदार्थ होता है कि जिससे डॉग को नुकसान नहीं होता, लेकिन उसके ऊपर आने वाले पराजीव जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। एक बात मैं आपको ज़रूर बता दूं कि anti tick spray, anti tick spot on, anti tick powders, ये सब जादुई चिराग जैसे नहीं होते। उनको बार-बार यूज़ करना पड़ता है, इस्तेमाल करना पड़ता है और काफ़ी समय के बाद वो पूरी तरह से 100% टिक्स, माइट्स, फ्लीज वगैरह को हटा देते हैं। थोड़ी देर लगती है, आपको भी धीरज भी रखनी पड़ेगी और कॉन्स्टेंटली यही यूज़ करता रहना पड़ेगा। एक सिप्रोफ्लॉक्सासिन करके आता है, उसका 4% का द्रावण अगर आप लेके उसको भी आँख, मुंह, गुदा वगैरह बचा के शरीर पे लगाएंगे तो उससे भी ऑर्गेनिजम्स चले जाते हैं। तो एमिट्राज है या इस तरह के बहुत सारे केमिकल्स आते हैं बाज़ार में जिससे आप टिक्स को कंट्रोल कर सकते हैं। <laughs> दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोई। जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे को होए। अपने डॉग को TICK FEVER होने की संभावना ही हटा देनी अच्छी रहेगी। इसीलिए prevention is better than cure के लिए मैंने आपको बताया कि प्रिवेंशन कीजिए, होने ही ना दीजिए, वो ज़्यादा अच्छा है बजाय इसके कि एक बार हो जाए उसके बाद कंट्रोल करना पड़ेगा।
अब मुख्य बात बता दें कि एक बार आपके डॉग पे से टिक्स, माइट्स वगैरह आपने कंट्रोल किया, लेकिन साथ साथ में देखिए वो कहाँ रह रहा है या रह रही है, तो वहाँ आसपास के विस्तारों में भी छोटे छोटे कोनों में, दराज में, बहुत ही छोटी क्रेविसेस में सब जगह इस तरह के ऑर्गेनिजम्स चले जाते हैं, जो आपने एक बार कुत्ते के, आपके पेट के ऊपर से निकाल दिए, फिर वापस उसमें से आ जाएगा। तो आप उसके भी ध्यान रखिए, आसपास में बार बार नीम का पानी, नीम का तेल वगैरह छिड़काव कीजिए, या जो भी आप यूज़ करते हैं डेल्टा मेथ्रिन वगैरह जैसे अगर आप ले आए हैं, जो बहुत ही कम कीमत में बहुत इफ़ेक्टिवनेस दे देता है, लेकिन बहुत ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि बेसिकली पॉइजन है, तो इसका फोर परसेंट कंसनट्रेटेड सोल्यूशन लगाते हैं। एक लीटर में एक चम्मच जितना, एक चम्मच में पाँच एम एल आता है, तो चार एम एल आपको यूज़ करना है। उस तरह से जो द्रावण बना के आपने यूज़ किया उसको फिर आप आसपास में क्रेविसेस वगैरह में भी डालते रहिए। अगर आप इस तरह से डेल्टा मेथ्रिन यूज़ कर रहे हैं तो हो सके तो 10 या 12 दिन पे रिपीट करें, बार-बार रिपीट न करें। अलावा इसके कई बार टिक के बाथ वगैरह देने के लिए कई कंपनीज सर्विसेज देती हैं, तो उसके पास जाके आप एंटी टिक बाथ भी दिलवा सकते हैं। और बार-बार दिलवाना पड़ेगा, एक बार में नहीं हो जाएगा, ये मैंने आपको पहले भी बताया, धीरज रख के बार-बार करना पड़ेगा। अब सबसे अहम बात पे चले आते हैं कि इसके लिए इंजेक्टेबल भी आता है और ओरल दवाई भी आती है। उसके बारे में भी वेटरनरी डॉक्टर आपसे बात करेंगे, उनकी सलाह के हिसाब से ही आप यूज़ करें तो इंजेक्टेबल या ओरल मेडिकेशन यूज़ कर सकते हैं। आपको अगर कोई भी प्रश्न हो, कभी भी कुछ भी पूछना हो तो मेरा नंबर मैं बोल देता हूँ, seven double nine zero double seven four eight zero five. नाम है DR.PRASHANT PANCHLOTHIA। आप मेरे को कभी भी फ़ोन कर सकते हैं। मैं एक बार फिर से नंबर बोलता हूँ, seven double nine zero double seven four eight zero five. धन्यवाद।